उत्तराखंड में आज कांग्रेस की एक बड़ी बैठक हुई, जिसमें तमाम वरिष्ठ नेता शामिल हुए। कांग्रेस आने वाले चुनाव में किस तरह से तैयारी कर रही है, इसको लेकर के हमारे साथ बात करने के लिए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा हैं। जानेंगे उनसे आज जो बैठक हुई उसमें क्या मुद्दे रहे, आज बैठक में क्या मुद्दे रहे और आने वाले चुनाव में किस तरह की आपकी तैयारी है।
देखिए, आज की बैठक में आदरणीय शर्मा साहब जो हमारे सह प्रभारी हैं वो भी उपस्थित थे और सभी वरिष्ठजन थे और उसमें चुनाव को लेकर, निकाय चुनाव को लेकर एक रणनीति बनाई गई है, किस तरीके से प्रभारी भेजे जाएँगे, कैसे सह प्रभारी बनेंगे, क्या हमारे आगे की गतिविधियाँ रहेंगी, उन सभी विषयों में विस्तार से चर्चा हुई। केदारनाथ चुनाव को लेकर भी चर्चा हुई है हल्की फुल्की, और संगठनात्मक रूप से हमको किन किन चीज़ों की आवश्यकता है, कैसे हम आगे बढ़ेंगे, उन सभी गंभीर विषयों पर चर्चा हुई है और बहुत फ्रूटफुल वो चर्चा रही है।
आज सारे कांग्रेस के नेता एक मंच पे दिखाई दिए कि आने वाले चुनाव में एक मंच पे दिखेंगे।
देखिए, कब कांग्रेस के नेता एक मंच में नहीं दिखाई दिए। कल रुद्रपुर में सारे साथ एक मंच में थे, ईडी वाले में हम यहाँ थे तो बाकी लोग विधानसभा में साथ में थे, आज साथ में है, कल भी साथ में थे और आने वाले कल में भी साथ रहेंगे। ये तो बीजेपी को देखना चाहिए आपको, बीजेपी को देखो, त्रिवेंद्र रावत मुख्यमंत्री के खिलाफ बोल रहे हैं, तीरथ सिंह रावत मुख्यमंत्री के खिलाफ बोल रहे हैं, निशंक उनके खिलाफ बोल रहे हैं, वो उनके खिलाफ बोल रहे हैं, बड़ी मछली छोटी मछली, मछली को दाना, कांटे में फंसना, ये तो बीजेपी कर रही है। प्रश्न कांग्रेस से नहीं भाई, ये तो बीजेपी होने से होना चाहिए।
एक आपके विधायक भी आप लोगों से नाराज हैं,
मेरी जानकारी में नहीं कौन विधायक।
हरीश धामी जी ने काफ़ी उन्होंने हंगामा काटा विधानसभा सत्र के दौरान कि आप ही के नेताओं ने उनको उनकी बात नहीं रखने दी और बाद में उन्होंने शिकायत करने भी शायद मुख्यमंत्री के पास गए।
देखिए, बिल्कुल गलत है, तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर दिखाया गया है और यह अन्याय है कांग्रेस के संग हमारे विधायकों के साथ। वो शिकायत करने मुख्यमंत्री के पास नहीं गए थे, वो अपने क्षेत्र की आपदाग्रसित मामलों को लेकर गए थे। उनके संग हमारे वरिष्ठ विधायक थे और उन लोगों के सामने ये बात हुई और अपने क्षेत्र के कामों के लिए विधायक का अधिकार है, वो मुख्यमंत्री से है। जब मुख्यमंत्री कोई होता है, बीजेपी कांग्रेस का नहीं होता, विधायक अपने क्षेत्र का प्रतिनिधि होता है, ये उसका अधिकार है कि अपने क्षेत्र की समस्याओं को, जन सरोकार से जुड़े हुए मुद्दों को मुख्यमंत्री तक लेके जाए। पहली बात। दूसरी बात, कांग्रेस के किसी वरिष्ठ नेता ने उनके संग अन्याय नहीं किया, ये गलतफहमियां हैं, क्योंकि ये सरकार की जिम्मेदारी थी। पूरा उत्तराखंड इस समय आपदा की चपेट में है, चाहे उत्तरकाशी का मामला ले लीजिए, रुद्रप्रयाग का मामला ले लीजिए, नैनीताल का मामला ले लीजिए, धारचूला का मामला ले लीजिए, बागेश्वर, कपकोट, भराड़ी का मामला ले लीजिए, कौन सा क्षेत्र ऐसा है जहां आपदा नहीं आ रही है। और ऐसे गंभीर विषय पर जब नेता प्रतिपक्ष ने डिमांड करी कि हमको इस पर चर्चा का मौका मिलना चाहिए, तीस मिनट का समय, जिसने लोगों की जान ली, ली, लील कर ली हो, जिसने पूरे जोशीमठ को बर्बाद कर दिया, जिसने उत्तरकाशी रुद्रप्रयाग को बर्बाद कर दिया है, केदारनाथ में अभी इतनी भयंकर घटना घटी है, उसके बाद इतने गंभीर विषय पर केवल तीस मिनट की चर्चा, ये तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार को धिक्कार है इस बात का कि इतने गंभीर मुद्दे पे तीस मिनट की चर्चा कराई। अगर दो ढाई घंटे की चर्चा कराई होती तो हर विधायक को अपनी बात कहने का मौका मिलता। और ये नाराजी हरीश धामी की सरकार के खिलाफ है, सरकार की विधानसभा की कार्रवाई के खिलाफ है।
अच्छा, एक और सवाल है कि आजकल डेमोग्राफिक चेंज का बड़ा मुद्दा उठ रहा है, क्या उत्तराखंड के अंदर भारी मात्रा में मुसलमान बढ़ गए हैं?
देखिए देखिए देखिए, डेमोग्राफिक चेंज हुआ है बीजेपी में, क्योंकि जब से बद्रीनाथ हारे हैं और मंगलौर हारे इनको डेमोग्राफिक चेंज रात और दिन वही दिख रहा है, हिंदू मुसलमान के अलावा कुछ दिखता नहीं।
पोस्टर भी लगने लगे हैं कि जगह?
मैं इनसे पूछना चाह रहा हूं, ये पोस्टर्स का समर्थन कर रही है, हम ये कह रहे हैं कि संविधान ने जो अधिकार और कर्तव्य नागरिक को दिए हैं भारत के, उसका संरक्षण, उसकी रक्षा करने का, उसका पालन करने की जिम्मेदारी सरकार और प्रशासन की है, जिसमें वो फेल हैं। क्या संतरेसा की जो लड़की है चौदह साल की, रेप और बलात्कार हुआ, उसमें बोर्ड लगाएंगे? क्या सल्ट में जो घटना घटी उसमें बोर्ड लगाएंगे? क्या ये जो आईएसबीटी में तेरह साल की लड़की का बलात्कार हुआ उसमें भी बोर्ड लगाएंगे? क्या उत्तरकाशी की उन चार बहनों का बलात्कार हुआ, आज तक न्याय नहीं मिला, उस पर बोर्ड लगाएंगे? क्या अंकिता भंडारी में पुलकित आर्या और उनके साथियों और वीआईपी का बोर्ड लगाएंगे? किस किस का बोर्ड लगाएंगे साहब? आप डेमोग्राफिक चेंज की बात करते हैं, हर दिन आपके कोई ना कोई कार्यकर्ता का बड़ा कारनामा सामने आ रहा है, कोई गोली लेके इंटरनेशनल बॉर्डर पार कर रहा है, कोई बलात्कार कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, और सरकार क्या कर रही? सल्ट के मामले में सातवें दिन या आठवें दिन मेडिकल हुआ है, सात और आठ दिन बाद अगर किसी बलात्कार हुई लड़की का मेडिकल होगा, क्या रिपोर्ट्स होंगी, ये आप भी समझते हो और हर पढ़ा लिखा हुआ आपका दर्शक भी समझता है, हम भी समझते हैं। और उस कमजोर केस के तहत उसकी जमानत हो जाती है। चंपावत में इनका मंडल अध्यक्ष पकड़ा जाता है, कमजोर केस बनाया जाता है, वो जमानत पे बाहर होता है। क्या ये डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक चेंज है? सरकार इस पे भी कुछ देगी? बांग्लादेश के लोगों को बचाने के लिए जुलूस निकाल रहे हो, आपके पार्षद शामिल, आपका अध्यक्ष शामिल, और उत्तराखंड की बेटियों का बलात्कार हो रहा, किरण नेगी से लेके अंकिता से लेके संतरेसा में किस किस के नाम गिनाऊं? उनकी रक्षा के लिए आप कोई जुलूस नहीं निकालेंगे। आपकी महिला मोर्चा उसमें एक मोमबत्ती जलाने की भी जहमत नहीं उठाएगी। अंकिता का न्याय दिलाने की यात्रा करने वाले करण मेहरा के पुतले जलाओगे चौराहों में।
उत्तराखंड के डीजीपी कह रहे हैं कि जनमानस की भावनाओं को भी समझना पड़ेगा।
देखिए, डीजीपी साहब को भी जनमानस की भावनाओं को समझना चाहिए, सरकार की जनभावना को नहीं। जनभावना ही तो कह रही कि हमको संरक्षण दो, सुरक्षित रखो, हमारी माँ बेटियों की रक्षा करो, अपराधियों को सजा दो। हमारी जनता ही तो कह रही है कि पेपर लीक नहीं होने चाहिए, हाकम सिंह जैसे और पैदा ना हो, इनके मंगलौर के मंडल अध्यक्ष जैसा पटवारी पेपर लीक वाला व्यक्ति पैदा ना हो, इस पर भी तो डीजीपी बयान दे। केवल यूसीसी, लव जिहाद, लैंड जिहाद, अरे गरीब किसान, हमारे बेरोजगार, महंगाई, कौन बोलेगा इन पे? रोज के बलात्कार इन पे कौन बोलेगा? मेडिकल रिपोर्ट चेंज करने में कौन बोलेगा?
तमाशा बना रखा है। हर चीज़ को चुनाव और वोट की राजनीति से देखने वाले लोग नफरत हो गई ऐसे लोगों से।
हमारे साथ बात करने के लिए उत्तराखण्ड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा थे और आज काफ़ी आक्रोशित भी दिखाई दे रहे हैं और आज कांग्रेस के तमाम नेता एक मंच पे दिखाई दिए। अब देखना ये होगा कि आने वाले जो निकाय पंचायत चुनाव है और उपचुनाव है उसमें क्या सभी नेता एक मंच पे दिखाई देते हैं। साथ ही कांग्रेस ने सीधे तौर पे कानून व्यवस्था को लेकर के राज्य सरकार को भी घेरने की कोशिश की है। Danish Khan, ABPLIVE, Dehradun.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABPLIVE Premium.